Hello everyone, this is Pawan Sharma and guys let's talk about intraday stocks for 14th of October in this video. कल जो है एक ऑलमोस्ट लाइक प्रिडिक्टिव मार्केट रहेगी हमारे लिए। अगर हमारे पास एक लेवल के ऊपर मार्केट चला गया तो अगला टारगेट बहुत क्लियर है, लेकिन अगर वहीं पे रेसिस्टेंस फेस किया तो एक अच्छा सा फॉल भी आएगा। तो दोनों के लिए हमारे पास इस वक्त काफी क्लैरिटी है। So let's talk about it. And friends, if you haven't subscribed my channel yet, go and subscribe to it. That's a support which you can provide me. चलिए बात करें अगर निफ्टी को, और जो मैं कह रहा हूं वो क्या चीज है इस टाइम पे। जैसे मैंने कहा प्रेडिक्टेड मार्केट है, वो ये है कि अगर ये जो इस टाइम पे 18200 आप देख रहे हैं यहाँ पे, अगर ये 18200 के लेवल को ब्रेक कर लिया निफ्टी ने या इसी पे रेसिस्टेंस फेस किया, चांसेस हैं क्योंकि मार्केट ऑलरेडी अपने ट्रेंड लाइन से काफी ज्यादा बाउंस बैक कर चुकी है। जैसे आप हमेशा कहता हूं आपसे कि जो ट्रेंड लाइन है या कोई भी सपोर्ट होता है उस पे जब स्टॉक आता है तो बाउंस बैक के काफी चांस होते हैं जब भी स्टॉक अपने सपोर्ट पे आता है। तो इसने इतना अच्छा बाउंस बैक किया, सबके माइंड में जो टारगेट था वो था 18200 का, जो अचीव हो गया है ऑलमोस्ट। अब उसके बाद क्या, अगला टारगेट अभी डिफाइन नहीं हुआ है, क्योंकि अगर मैक्सिमम रेसिस्टेंस की बात करें इस टाइम पे 18200 का है, अगर उसके ऊपर जाते हैं तो 18500 का है। तो अभी 18500 के लिए हम सोच नहीं रहे हैं, पहले 18200 ब्रेक होके उसके ऊपर स्टे तो करे, इसीलिए मार्केट प्रेडिक्टेबल हो जाती है। तो कल अगर इसके ऊपर चला गया तो जैसे मैं आपसे कह रहा हूं कि ये जो रेसिस्टेंस है ये ब्रेक हो जाएगा, इसके बाद में आराम से आपके पास में 18300 के टारगेट जो है अचीव हो जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, हम इसके ऊपर बाय करेंगे, लेकिन मैक्सिमम रेसिस्टेंस अभी 18200 पर ही है, तो यहां पे रेसिस्टेंस फेस किया तो यहां से हमारे लिए सेल भी बनेगा, और सेल बनेगा तो टारगेट आराम से इधर आएगा, that will be somewhere close to eighteen, sorry eighteen zero fifty के अराउंड आपको मिलेगा, यहां के अराउंड आपके नीचे आएगा। लेकिन अगर ये फ्लैट ओपन करता है यहां से एक यहां तक, तो आप नोटिस करेंगे इसमें छोटा सा एक यहां पे लेवल आएगा, ये रहा समवेयर क्लोज टू this, इसके आसपास में, that is 120। तो अगर 18120 को नीचे आता है और वहां पे भी उसने सपोर्ट लिया, नीचे फ्लैट ओपन करता है, नीचे आता है 120 के अराउंड अगर वो सपोर्ट लेता है तो वापस से 200 के लेवल आराम से आपको देखने मिलेंगे, 80 पॉइंट का राइज इजी है। अगर 120 ब्रेक हो जाता है फ्लैट ओपनिंग के बाद में तो एक फॉल आएगा, तो नीचे भी आपके पास 70 टू 80 पॉइंट का फॉल देखने को मिलेगा। तो हमारे पास क्या लेवल हो गए, 18200 यहाँ पे बाय भी है और इसके रेसिस्टेंस पे सेल भी है। अगर फ्लैट ओपन होता है तो नीचे 120 पे आपके लिए बाय बनेगा और यहीं से आपके लिए सेल भी निकल के आएगा इन निफ्टी। चलिए अगर बात करें बैंक निफ्टी के बारे में, बैंक निफ्टी ने आज कंसोलिडेट किया है। कल मैंने आपसे कहा था कि बैंक निफ्टी के पास में काफी अच्छा रेसिस्टेंस है 38,500 का, और सॉरी सपोर्ट है, माय मिस्टेक, काफी अच्छा सपोर्ट है और इस टाइम और बिल्ड हुआ है और मेजर सपोर्ट उसको मिल गया है 38,500 का। कुछ कमेंट्स आए थे सपोर्ट्स को लेकर, याद रखिएगा सपोर्ट बहुत अच्छा है, इसका मतलब ये नहीं होता कि मार्केट रुकेगा ही रुकेगा। इसका मतलब ये है कि ये जो लेवल है अगर ये होल्ड कर पाया मार्केट तो राइज होगा, अगर ये सपोर्ट काफी स्ट्रांग होने के बाद में ब्रेक हो गया तो एक बड़ा फॉल आएगा, because उसके बाद सबको लगता है मार्केट अब रुकने वाला नहीं है। तो हम क्या कर सकते हैं, ये जो लेवल है ये हमारे लिए इसको ब्रेक होने के बाद में सेल किया जा सकता है आराम से 300 से लेके 38 के आपके टारगेट इजी रहेंगे। लेकिन अगर यहीं से इसने बाउंस बैक भी किया तो यहीं से बाय भी इसको देखने मिलेगा। ऊपर की तरफ अभी भी अगर देखा जाए तो यही लेवल, जैसे कल के अगर आप वीडियो देखेंगे उसमें 38,800 का रेसिस्टेंस है, तो आइडियली तो यही लेवल अभी भी रेसिस्टेंस का काम करेगा, लेकिन हमारे जो है क्लोजिंग से काफी ऊपर है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम 650 के अराउंड उसको बाय कर सकते हैं। एटलीस्ट कुछ नहीं 150 पॉइंट का तो प्रॉफिट हमें होगा अगर हम पूरा के ऊपर नहीं जाते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, बैंक निफ्टी को नीचे गिरता है तो 500 है, वहीं से अगर जो है सेल ऑन जो है फॉल भी, सॉरी बाय ऑन फॉल भी कर सकते हैं। लेकिन अगर ऊपर जाता है तो आप 650 के ऊपर उसको बाय करेंगे फॉर अ टारगेट ऑफ 800। यहाँ पे मैं सेल ऑन राइज अभी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा अनटिल अनलेस 38,800 पे रेसिस्टेंस हो। सेल ऑन राइज सिर्फ यहीं पे है, नीचे नहीं है सेल ऑन राइज गाइस, याद रखिएगा यहीं पे सेल ऑन राइज है कि अगर आप जो है 38,800 पे अगर उसको रेसिस्टेंस फेस करने को मिला तो हमारे लिए सेल ऑन राइज बनेगा। अदरवाइज अगर यहां से ये टारगेट ब्रेक हो गया तो 39,000 आपको आराम से देखने मिलेंगे। वैसे भी रिजल्ट सीजन शुरू हो गया है और अच्छे रिजल्ट्स अभी जो है कंपनीज पोस्ट कर रही हैं, तो maybe market will cheer up in that way. So ये रहेगा आपके लिए बैंक निफ्टी। चलिए अगर बात करते हैं रिकैप के बारे में, रिकैप में महिंद्रा महिंद्रा हमारे कल के लिस्ट में नहीं था, लेकिन अगर आपको याद हो मैंने कहा था 900 का रेसिस्टेंस है और अगर इसने ब्रेक किया तो आराम से 950 के टारगेट देखने मिलेंगे। तो आप देखिए 900 से 970, तो 70 पॉइंट का आपको राइज देखने को मिलेगा। बस आपने इस, जैसे हम हमेशा वीडियो पे कहता हूं कि अगर कोई लेवल आज अचीव नहीं होता तो उसको हटाइए मत, अगले दिन काम आएगा। और रेसिस्टेंस तो रेसिस्टेंस रहेगा, उसमें लेवल चेंज नहीं होते। तो जैसे उसने 9 को ब्रेक किया then you see a big rise on that. तो इस तरह के स्टॉक्स को मिस मत कीजिए। आज अगर काम नहीं करते हैं तो नेक्स्ट डे वो नहीं करेंगे तो नेक्स्ट डे जरूर करेंगे। और अगर इसने रेसिस्टेंस फेस किया तो भी एक बहुत बड़ा फॉल आएगा, 850 का नीचे की तरफ आपको फॉल देखने को मिलता।
वैसे हमारे स्टॉक्स थे that was Hind Petro. Hind Petro में ये हमारा बाय था और नीचे की तरफ ये हमारा सेल था। तो अगर नोटिस करें तो पहले 15 मिनट में ही जो कुछ हुआ उसके बाद उसी रेंज में ट्रेड किया, कोई भी एक बार भी उसने उस रेंज को ब्रेक नहीं किया। Then we have Concor. Concor में 702 का हमारे लिए सेल था, देखिए गैप ऑफ ओपन और वहीं से नीचे गिरा। और आपसे हमेशा कहा है कि बिग कैंडल के बाद में ट्रेड वैसे भी नहीं होता, कोई फायदा बनता नहीं है उसमें, इग्नोर करें उसको। उसके बाद में हमारे पास था L N T। L N T में 1725 का हमारे पास बाय था, सो that was almost वहीं पे ओपन हुआ। आपको मिला होगा तो यहाँ पे ट्रेड मिलेगा एंड 45 मिनट के रूल के हिसाब से वहां पे हट जाएगा। Otherwise it has given a very good rise almost beyond our second target. Then we have Eicher. Eicher भी जो है ऑलमोस्ट रेंज बाउंड रहा, 2930 पे हमारा ये था बाय था और पहली कैंडल इतना बड़ा बना, वो भी डोजी, तो डोजी में तो OR भी चलेगा, ओपन रेंज ब्रेकआउट। तो यहाँ पे आप इसके ऊपर बाय करेंगे, इसके नीचे सेल करेंगे, लेकिन एक बार भी कंफर्म नहीं हुआ, वो भी वैसे भी 2 बजे के बाद ट्रेड मिलता है, so no trade in Eicher also. Friends, अगर आप ट्रेडिंग को सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम बनाना चाहते हैं और आगे चल के primary source of income, then you must know all about the technical analysis. आपको ट्रेंड का पता होना चाहिए, बाय कब करना है, डिमांड सप्लाई का पता होना चाहिए, सपोर्ट रेसिस्टेंस मार्केट कहाँ ले रही है, कब आपको फ्यूचर ऑप्शन ट्रेड करने चाहिए, when to exit from so that आपको ज्यादा लॉस नहीं हो, how to find and trade swing trades. अगर टाइम कम है तो आपको ऑप्शन से कैसे पैसे बनाना चाहिए, ये सब नॉलेज आपके पास में होना बहुत जरूरी है। And in case you want to learn all these things, then we do provide technical training for which you can WhatsApp and inquire further for our training programs. In stock selection, our first pick would be HDFC Life. याद रखें, यहां से आया, उसके बाद ट्राई किया, फिर ट्राई किया और अब यहां पे आकर रुका। लास्ट दो दिनों से उसने इस लेवल को होल्ड करने की कोशिश करी है, तो ये बन जाता है हमारा सपोर्ट। तो अगर इसको ब्रेक किया तो हमारे लिए यहां पे बनेगा सेल, और सपोर्ट से ही स्टॉक जब बाउंस करता है तो हमारे लिए बाय। लेकिन दोनों कंडीशन में से हमेशा कहता हूं कि स्टॉक को उस लेवल के ऊपर ट्रेड करना चाहिए एटलीस्ट 10 मिनट्स, और वो जो दो तीन कैंडल आप बनती हैं वो बुलिश कैंडल होनी चाहिए बाय के लिए, नीचे ट्रेड करेगा तो बीरिश कैंडल होनी चाहिए सेल के लिए, तभी आप ट्रेड लेंगे। इमीडिएटली टच करते ट्रेड नहीं लिया जाता, उसको कहते हैं टच एंड रन। अगर टच एंड रन हो गया तो आप जो है नुकसान में जाएंगे। So have patience, buy about this, जो भी मैं लेवल प्रोवाइड करूंगा, और अगर ब्रेक हो जाता है लेवल तो आप उसको सेल कर पाएंगे HDFC Life. Then we have Aditya Birla Fashion. उसमें क्या हो रहा है, एक अच्छे राइज के बाद में थोड़ा सा लग रहा है कि एक जिसको आप डार्क क्लाउड कवर या बियरिश हरामी पैटर्न टाइप का बना है और इसमें जो है ऐसा लग रहा है कि 270 को होल्ड करने की कोशिश की जा रही है। अगर ये 270 होल्ड हो जाता है तो यहां से बाउंस बैक होगा और टारगेट आराम से 280 के आसपास अचीव होगा। लेकिन अगर 270 ब्रेक हो जाता है तो आराम से एक अच्छा फॉल आएगा, फिर उसको सपोर्ट मिलेगा 260 पे, फिर वो यहां से दोबारा ट्राई करेगा। तो हम क्या करेंगे, 270 को होल्ड कर लिया तो उसके ऊपर बाय करेंगे, ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो अगला टारगेट हमारे लिए 260 आराम से निकल के आएगा। So both the levels for intraday will be good in Aditya Birla Fashion. Then we have MGL. MGL ने भी वही किया है, एक राइज दिया, उसके बाद फॉल किया, ट्राई किया, नहीं कर पाया, फिर से एक राइज बनाया। तो अगर यही लेवल आपको यहां देखने को मिल रहा है, लेकिन यहां पे थोड़ा सा इसने बुलिशनेस शो किया है, यहां पे इस पे बुलिशनेस आती, तो अगर ये कल जो 1080 का लेवल है एमजीएल में ये ब्रेक हो जाता है तो आराम से 1100 के लेवल आपके लिए रेडी हो जाएंगे। और अगर 107, सॉरी, 1065 का लेवल ब्रेक हो जाता है नीचे की तरफ, 1065 जो कि आपके यहां आएगा, तो हमारे लिए नीचे की तरफ आराम से मानेंगे कि 1030 से लेके 1035 के लेवल नीचे की तरफ आपको देखने मिलेंगे इन एमजीएल। तो दोनों तरफ अच्छे रूल्स हैं। Now we have Reliance. जैसे मैंने कहा था रिलायंस को हमने दो दिन पहले भी लिया था और उसमें भी वही था कि आपके लिए जो है वो फ्लैट रहा, कोई ट्रेड नहीं मिल पाया, लेकिन today it has given a rise. तो जब भी स्टॉक फ्लैट क्लोज हो जाता है बिना मूवमेंट दिए, उसको वाइप ऑफ ना करें, उसको अपनी वॉच लिस्ट में रखें, आगे काम आ गए एक दो दिन में। आज क्या हुआ है, इसने परसों भी क्या किया था, एक हाई बनाया था 2720 का, आज भी उसने उसी को ब्रेक करने की कोशिश की लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया। तो अब ये लेवल जो है हमारा बाय बनेगा और यही लेवल हमारे लिए रेसिस्टेंस बनेगा और रेसिस्टेंस हुआ तो सेल बनेगा। लेकिन इसके ब्रेक हो गया तो मान के चलेगा 2800 के लेवल आराम से होंगे, क्योंकि वैसे भी रिलायंस जो है एक्विजिशन पे लगातार लगा हुआ है, कंपनी एक्वायर किए जा रहा है लगातार। और अगर इसने अपनी क्लोजिंग के नीचे ट्रेड करना शुरू कर दिया, 2680 या 2685 के नीचे चला गया, तो समझिएगा कि ये जो है करंट रेसिस्टेंस ऑलरेडी बन चुका है 2700 के अराउंड, उसके बाद एक फॉल आएगा, then it will get support at 2600। तो दोनों लेवल इंट्राडे में बेस्ट हैं। So we will be taking trade as per that. जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल है जिनको आप यूज कर सकते हैं, और for any kind of training inquiry you can WhatsApp on these number for further information.